क्या पति पत्नी का एक साथ एक थाली में भोजन करना अच्छा होता है या फिर बुरा होता है? एक थाली में भोजन करने से क्या घर में खुशियाँ आती है या फिर उस घर से खुशियाँ चली जाती है? आखिर होता क्या है? जो हमारे पूर्वज थे, जो पहले के विद्वान थे, जो ऋषि महर्षि थे, आखिर उनका विचार क्या था? तो आज का जो हमारा विषय है वो इसी मुद्दे पर है कि क्या पति और पत्नी को एक साथ एक थाली में खाना खाना चाहिए, भोजन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो अगर आपके मन में ये सवाल हो, ये प्रश्न हो, तो वीडियो को सुनिएगा बड़े ही ध्यान से। परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, Yt Mishra को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दर्शकों, आपने ध्यान दिया होगा कि जब भी पति और पत्नी एक साथ एक थाली में खाना खाते हैं तो लोग तरह-तरह की बातें करना शुरू कर देते हैं। लोगों के मन में होता है कि ये अपशगुन है, ये बुरा हो रहा है, इस घटना के बाद घर का माहौल खराब हो जाएगा, या फिर जो हमारे पूर्वज थे, जो हमारा धर्म ग्रंथ है, उसमें ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है। तो आज हम लोग सारी बातों को स्पष्ट करने वाले हैं। दर्शकों, आप जानते होंगे कि महाभारत काल में द्वापर युग में एक बहुत महान पुरुष थे जिनका नाम था भीष्म पितामह। तो भीष्म पितामह ने कहा था, ये उनका कथन है और उनके अलावा किसी और व्यक्ति ने इस पर कोई टिप्पणी कभी भी नहीं करा है। उन्होंने कहा था पितामह ने कि पति और पत्नी को एक साथ एक थाली में भोजन नहीं करना चाहिए। इसके पीछे जो उन्होंने कारण दिया था वो कारण ये था कि जब भी पति पत्नी साथ में खाना खाते हैं तो घर के जो बाकी लोग होते हैं उनसे कहीं ना कहीं प्रेम कम हो जाता है, और जब घर के जो बाकी लोग हैं उनसे प्रेम कम हो जाएगा तो घर में तनाव होना शुरू हो जाएगा, घर में छोटी मोटी बातों पर कलह उत्पन्न होना शुरू हो जाएगा, उस घर में शांति नहीं रहेगी, शांति भंग हो जाएगी, घर के जो लोग होंगे उनकी एकाग्रता भंग हो जाएगी, घर के लोग एक दूसरे का सम्मान करना कम कर देंगे। इसके पीछे कारण ये है कि उस व्यक्ति का अपने पत्नी के प्रति प्रेम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और प्रेम बढ़ने से जो घर के बाकी लोग हैं उनसे प्रेम कम हो जाता है, और जब प्रेम कम हो जाता है तो घर में तनाव बढ़ जाता है। या फिर अगर कोई महिला है तो उस महिला का अपने पति के प्रति प्रेम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और घर के बाकी लोगों के प्रति प्रेम कम हो जाता है। उन्होंने यही कारण दिया था। परंतु भीष्म पितामह के अलावा जो बाकी लोग हैं, जो बाकी महान पुरुष थे, महान ऋषि थे, उन्होंने कहीं भी इस बात का कहीं कोई जिक्र नहीं किया कि पति और पत्नी जब एक साथ भोजन करते हैं तो वो अच्छा नहीं होता, वो अपशगुन होता है, वो बुरा होता है। ऐसा कहीं भी किसी भी ग्रंथ में नहीं लिखा हुआ है। अगर भीष्म पितामह के विचार को छोड़ दें तब, और अगर उनकी बातों को मानते हैं तो उन्होंने जो कहा था, जो उनका विचार था, वो आपने सुन लिया।
तो अब आपको एक साथ खाना खाना है, नहीं खाना है, अपने घर वालों के प्रति आपका प्रेम कैसा है, ये तय तो आपको करना है। उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न रह गया हो तो कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूँ अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, Yt Mishra को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय महादेव कमेंट कर देना है, वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।